दोस्तों, आज है संडे और Google Map की टिप्स एंड ट्रिक्स के लेके एक नई वीडियो आ चुकी है। Google Map में वैसे बहुत सारे फीचर हैं, लेकिन आज मैं आपसे बात करूंगा इनके explore Tab के बारे में, क्योंकि Google Map में आपको explore बोल के एक फीचर मिल जाता है। उसका क्या यूज़ है, कैसे आप उसको यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि वो बहुत सारे सजेशंस आपको देता रहता है। तो चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर और पूरी डिटेल में देखते हैं कि कैसे आप Google explore फीचर का यूज़ कर सकते हैं।
अब Google Map का जो explore फीचर है उसको यूज़ करने से पहले आपको Google Map को अपडेट जरूर कर लेना है ऐप स्टोर या फिर प्ले स्टोर से। जैसे आप इसे लॉन्च करते हैं आपकी location आ जाती है बाय डिफॉल्ट। आपको यहाँ पर नीचे explore बोल के एक ऑप्शन मिल जाता है। जैसे आप इस पर टैप करते हो आपके एरिया में क्या कुछ नया आया है या फिर कौन सा ट्रेंडिंग क्या चल रहा है, किस प्लेस पे ज़्यादा लोग विजिट कर रहे हैं या फिर किस प्लेस की रेटिंग बहुत अच्छी इस टाइम पर चले, उसके हिसाब से Google Map आपको ऑटोमेटिकली कुछ प्लेसेस को रिकमेंड करता है। आप देख सकते हो बहुत सारे प्लेसेस ज़्यादातर रेस्टोरेंट ही हैं यहाँ पर जो दिख रहे हैं, जिन पे लोग ज़्यादा विजिट कर रहे हैं या फिर जिनकी रेटिंग ज़्यादा अच्छी आप इस टाइम पर अपडेट हो रही है या फिर जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं। और आप अगर ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर आपको location भी दिख जाती है कि आपके करंट location से वो प्लेस कितनी दूरी पे है। आप देख सकते हो सारे प्लेसेस की location भी यहाँ पर दिख रही है। और यही तो नहीं कि आपको सिर्फ जहां पर हो आपको उसी प्लेस के दिखेगी। अभी मेरा देख सकते हो location यहाँ पर है, मैं जस्ट इसको हल्का सा ऐसे ड्रैग करके यहाँ पे आता हूँ तो अभी explore Tab यहाँ का ओपन हो जाएगा। आप देखिए ये न्यू अलीपुर location ऑटोमेटिक ले लिया। अब इस प्लेस के आसपास में जो नए कुछ रेस्टोरेंट्स ऐड होंगे या फिर जिन पे ज़्यादा लोग विजिट कर रहे होंगे, ये ऑटोमेटिकली रिकमेंड करने लगा। आप देख सकते हो। तो ये मतलब बहुत ज़्यादा यूजफुल है। जहाँ पे आप रहते हो आपको नहीं पता कि आपके आसपास में नया क्या कुछ चल रहा है, कौन से प्लेस पे ज़्यादा लोग विजिट कर रहे हैं या फिर कोई नया रेस्टोरेंट ओपन वगैरह हुआ है, तो जो explore फीचर है Google Map का ये आपकी हेल्प करेगा। तो ऐसे आप जो है स्क्रॉल करके किसी दूसरी location पे भी जा सकते हो और ये ऑटोमेटिकली Google Map जो है उस एरिया का जो है आपको explore करके दिखाएगा कि उस एरिया में क्या कुछ चल रहा है। देखिए ये मैंने नए प्लेस पे स्क्रॉल किया, नए प्लेस की मुझे location मिल गई कि यहाँ पर अभी क्या कुछ यहाँ पर इस तरह से ट्रेंडिंग चल रहा है, किस पे लोग ज़्यादा विजिट कर रहे हैं। तो यहाँ से आप डिसाइड कर सकते हो कि अगर आपकी छुट्टी वगैरह है तो आप घूमने टहलने या फिर कभी आप फैमिली के साथ कुछ टाइम बिताना चाहते हैं, तो ऐसे आपको बहुत सारे आइडियाज़ Google Map ही देने वाला है। आपको किसी दूसरे से नहीं पूछना है कि भाई आसपास में क्या कुछ नया रेस्टोरेंट ओपन हुआ है या फिर कोई नया प्लेस ओपन हुआ है। आपको सारी डिटेल्स Google Map के explore Tab पे ही देखने को मिल जाएंगी। आपके एरिया के आसपास जो कुछ नया चल रहा होगा या फिर कुछ नया लॉन्च हुआ होगा, सब कुछ आपको Google Map में ही देखने को मिल जाएगा।
तो अभी आपने देखा Google Map में जो explore बोल के आपको फीचर मिल जाता है कितना ज़्यादा यूनिक है और बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है। आप जिस location पर रहते हो वहाँ के नए प्लेसेस के बारे में आपको बताता रहता है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करने के साथ साथ Subscribe करिए कुछ इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ मैं आपसे अपने अगले वीडियो में।